या हो गाया है मुझपफर पूर्वालों की आवाज को मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है 25 में भाजपसर का लानी है या नहीं लानी है तो मेरे साथ दोनों हाथ उटाइए विजय के संकल्प की मुट्टी बीचिये और प्रचंड वाद से बोलिये भारत मता की मंच उपर उपस्थित हमारे प्रदेश अध्यक्स श्रिमान समराट चोदरी जी विपक्स के नेता श्रिमान विजय जी मंच पर उपस्थित बारत सरकार के मंत्रिगण सांसत गण विदायक गण और बैटे हुए भारतिय जनता पार्टी के पदाधीकारी गण और आज ये रेली नहीं रेला दिख रहा है उसमें आये हुए सभी प्यारे भाईों, बैनों, माताओं और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार सबसे पहले तो मैं एडवांस में ही समग्रब बिहार की जनता को छट महापरव का बहुत बहुत सुबकामना देना चाहता हूँ अभी ही छट का उत्सा दिखने को मिल रहा है मैं छट महिया से प्राथना करता हूँ के आने वाले समय में ये बिहार जंगल राज से मुक्त हो पल्टू राम से मुक्त हो मित्रों मैं यहां स्थित बाबा गरीबनात और खगेश्वरनात मंदिर में बिराजमान भगवान सीव को चरण में बंदना करकर मेरी बात की मैं आया हूँ तब लगबग लगबग पूरे बिहार के सभी अंचल का मेरा दोरा आज समाप्त हो रहा है मैं फिर से एक बार बिहार की जनता का रदय से धन्यवाद करना चाहता हूं मित्रों 2014 में बिहार की जनता ने मोदी जी को 31 सिटे दी और 19 में 49 सिटे दी इस बार 24 में एक का कमी रह गया है 24 में 40 की 40 सिटे मोदी जी की जोली में डाल दी जी और मित्रों इससे भी बड़ा विननती है कि 2025 में इस बार कमल फूल की सरकार बनानी है भाजपा सरकार बनानी है क्योंकि आपने जब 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 आसिरवात दिया एप पल्टू राम ने पल्टी मार कर जनादेश का ध्रो किया मुझे बताओ आपने लालू जी के जंगल राज के खिलाब वोट दिया था या नहीं दिया था जोर से बोलो दिया था या नहीं दिया था एप पल्टू राम प्रधान मंत्री बनने के लिए बिहार के जनादेश के साथ द्रो करे है और बिहार को जंगल राज की गुंडा राज की भेट पर चड़ाने का काम निजीश कुमार जी ने किया है मित्रो मोदी जी के नेत्रुतों में अभी अभी जी ट्वेंटी हुआ और जी ट्वेंटी में दिल्ली घोशना पत्र को सभी देशों ने सर्वसहमती से स्विकार करकर मोदी जी का सन्मान करने का काम किया है आपरिकन यूनियन को जी ट्वेंटी में सामिल किया आतंकवाद, क्लाइमेट चेंज और बायो प्यूवल एलाएंस को सफलता मिली और मोदी जी ने सभी राष्ट्राध्यक्षों को राष्ट्रपिता महात्मा घांधी के समाधी पर राजगाट पर स्रद्दान जली दिला कर समग्रदेश का गवरव बढ़ाने का काम किया है मित्रो मैं आज यहां आया हूँ तब पल्टु बाबु को कहने आया हूँ आपने बिहार की जनता का जनादेश का द्रो किया है परन्तु मोदी जी ने नौ साल में इस देश में से आतंकवाद को समाध करने का काम नरेंद्रमोदी जी ने किया है मुझे बताओ बिहार वालो कस्मीर हमारा है या नहीं है जोर से बोलो है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए दी या नहीं हटनी चाहिए दी ARJD और जदयो दारा 370 हटाने के पक्स में नहीं थे उन्होंने कहा कि दारा 370 हटाओगे तो कस्मीर में खून की नद्या बहेगी लालू जी खून की नद्या छोड़ो किसी की कंकर चलाने की हिम्मत नहीं हुई है कंकर चलाने की मोदी जी ने त्रिपल तलाग पर बेन किया सर्जीकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करकर आतंकवादियों को सिधा करने का काम किया चंद्रमा पर तीरंगा पहुचाने का काम किया नया पारलामेंट का बिल्डिंग बनाने का काम किया और माताओ बेहनों को 33 प्रतिसत आरक्षन विधान मंडल और संसद में देकर मात्रु सक्ती का सनमान करने का काम नरेंद्र मोधी जिने किया है मित्रों यह जो इंडी एलाइंस है उनका एक ही एजंडा है नरेंद्र मोधी का विरोध करना इनोंने जब इनको सासन मिला तब बारा लाग करोड के गपले गोटाले करे थे और प्रश्क्राचार का विरोध करने वाले नितीस बाबो अज चार सीटेट लोगों के साथ सत्ता का सूख बोग रहे है नितीसी सर्म करो सर्म करो लालू की खिलाफत करकर राद निती की थी आज लालू की घोदी में बैठे हो माताओ भाईओ बैनो मुझे बताओ टू जी घोटाला करने वाले इंडी एलाइंस वाले चाहिए या फाईव जी देने वाले नरेंद्र मोदी चाहिए जोर से बोलो मित्रो एप परिवार की दुकान चलाने वाले लोग है एक को प्रधान मंत्री बनना है और दूसरे को बेटे को मुख्य मंत्री बनाना है मैं दोनों को कहने आया हूँ नितीस बाबू प्रधान मंत्री छोड़ दो इंडी एलाइंस ने तो आपको संयो जग भी नहीं बनाया आप कहीं के नहीं रहे मैंने पहले ही कहा था आप माने नहीं तेल और पानी कभी खटा नहीं होते है अलग-अलग ही रहते है आगे भी देखे लालू जी आपकी क्या घत करे है और अब हरोज चट पटा रहे है लालू जी से निकलना तो है मगर रास्ता नहीं बचा है कभी कॉंग्रेस को गाली बोलते है कभी कारेक्रम में नहीं जाते है मगर उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा है माता हो भाई हो बेनो दो प्रकार के जैम है BJP सरकार का जैम है जंदन एकाउंट आधार और मोबाईल और बिहार सरकार का जैम है जातिवाद और परिवारवाद अपराद और माइनोरिटी का तुष्टी करन आपने मोदी जी के जहम के पास जाना है आगे नहीं जाना है मित्रो अभी अभी ये गटबंदन वालों ने बिहार की जनता को गुम्रा करने के लिए पिछडा समाज के ख्वेरखा होने की बात करी आज में बिहार के पिछडा समाज को कहने आया हूँ इनके जासे में मत आईये ये जो सर्वेक्षन करा है नितीजी ने सर्वेक्षन करने का फैसला हुआ तब भारतिय जनता पार्टी नितीज सरकार में हिस्सेदार थी और भारतिय जनता पार्टी का फैसला था और मित्रो सर्वे में क्या किया यादव और मुस्लिम आबादी बढ़ा कर EBC की आबादी को कम किया अती पिछडा को पिछडा को अन्याय करने का काम ये लालू नितिस की जोड़ी ने किया है मित्रो इनों ने हमेशा पिछडा समाज का कॉंग्रेस ने बहिसकार भी किया विरोध भी किया और मोदी जी ने हमेशा पिछडा समाज का सन्मान करने का काम किया है माताओ भाईयो बेनों मोदी जी के मंत्री मंदल में 27 मंत्री जोड़ से बोलो कितने मंत्री 27 मंत्री OBC समाज से है 35 प्रत्षत चे ज्यादा मोदी जी ने OBC कमिशन को समवेधानिक मान्यता दी है लालू जी अब 10 साल तक UPA सरकार में थे OBC कमिशन को क्यूं समवेधानिक मान्यता नहीं दी इसका जवाब बिहार के पिछडा समाज को लालू यादव दे नरेंद्र मोदी जी ने पिछडा समाज की सूची को राज्यो को नीने करने का समवेधानिक अधिकार दिया है विध्यालय नवदय विध्यालय और सैनिक स्कुल में OBC समाज को पिछडा समाज को 27 प्रतीसत आरक्षन देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है IIT में सारे पिछडा और EBC वालों का फीस माप किया नीट की परिक्सा में मेडिकल के डाखलों में OBC समाज और अति पिछडों को आरक्षन की व्यास्ता की पेट्रोल पर्म और गैस एजन्सियों में पिछडा समाज और अति पिछडा समाज को 27 प्रतीसत आरक्षन दिया प्री मेट्रिक और पोस्ट मेट्रिक चात्रों की वित्तिय सहायता की और DBT के माध्यम से सीधा बैंक का खाते में फीज भेजने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है मैं आज बिहार के EBC और OBC पिछडा और अति पिछडा दोनों समाज को कहने आया हूँ एस सर्वे जो है ये छलावा है हमने इसका समर्थन किया था मगर हमें नई मालूम था लालू जी के दबाव में यादव और मुस्लिमों की संख्या बढ़ा कर अति पिछडा को अन्याय करने का काम ये नितीज कुमारों लालू करेंगे माता हो भाई हो बैनो मोदी जी ने आज देश के साथ करोड गरीबों को साथ करोड गरीबों को आगे आने का रास्ता प्रसस्त किया है और ये कहते हैं इंडी एलायंस वाले जितनी जिसकी आबादी इतनी उसकी हिस्सेदारी तो ठीक है लालू जी सबसे ज्यादा आपके सर्वेक्षण में इकोनोमिकल बैकवर्ड आया है क्या आप गोशना करोगे कि इंडी एलायंस का मुख्यमंत्री अतीप पिछडा समाच से होगा इसकी क्या आप गोशना करोगे लालू जी मेरी बाद का जवाब दे मित्रो इन्होंने हमेशा तुरुष्ट्री करन करने का काम किया है मुझपरपूर, सासाराम, बिहार सरीब, पूनिया, कटिहार, भागलपूर इसके सहीद समग्र बिहार में मुस्लिम तुरुष्टी करन का काम किया है इसको रोका न गया तो सिमान तक्षेत्र के अंदर बहुत बड़ी दिक्कत आने वाली है मित्रो, पूरा बिहार, गैंगो और काड़ा बना है, भाजपा के नेता, राजेस हांस्दा की गोली मार कर हत्या की और हर रोज अपरण होने लगे हैं, फिर से लालू राज आ गया है रोजगारी का 10 लाख नौकरी देने वालो लोगों ने रोजगारी की रेली पर लाठी चार्ज करकर यूआओ को अपना असली चहरा बताने का काम ये लालू और नितीश ने किया है माताओ भाईयो बेनो, ये मुझभफरपूर में 200 करोड से 100 बेड का कैंसर अस्पताल हमने बनाया लीची को GI टेग मिला और डाक टिकिट पर साही लीची को स्थान देकर मुझभफरपूर के किसानों को पूरे देश के अंदर बाजार देने का काम मोदी जी ने किया है हमारी सरकार ने दर्बंगा एरपोर्ट पर अब 16 लाख यात्री ऐसी जगय दी थी भाई और बैनों केंदर सरकार ने बिहार के विकास के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है जब सोनिया मनमोहन की सरकार थी लालू जी वहाँ मंत्री थे तब 10 साल में बिहार को एक लाख पचास अजार करोड रूपया दिया था मोदी जी ने 9 साल में 6 लाख करोड रूपया देकर बिहार का विकास किया है ये 6 लाख करोड रूपया ग्रांटिन एड और डिवेलुशन का है इसके अलावे भी 4.5 लाख करोड रूपया बिहार में कई सारे पूर दो नए वंदे भारत ट्रेन तीन वंदो मेटरे ट्रेन चलाने वाले है पची सो चौरासी करोड से 49 नए रेलवे स्टेशन पटना का हवाई अड़ा और गया के हवाई अड़े का आधुनी करन करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और इसके साथ साथ मुझप्फर पूरवालो ध्यान से सुनना 86 लाख किसानों को हर माँ 6 हजार हर साल 6 हजार रूपया नरेंद्र मोदी सरकार बेज रही है 80 लाख गरीबों को 80 लाख से ज्यादा आईउसमान भारत के लाबार थी है 1.3 करोड सोचालय बनाए है 1.8 करोड 1 करोड 80 लाख गरीबों को प्रतीमा 5 किलो हनाज पती व्यक्ती मोदी जी भेज रहे है और मोदी जी ने कली एलान किया है अगले 5 साल तक ये गरीबों को और अनाद देने का काम भारतिय जनता पार्टी करने वाली है 23 लाख गरीबों को गैस का सिलिंडर दिया और इसके साथ-साथ 26,000 गरीबों को घर देने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने के मुझे बताओ भई अंतीम बात में कहना चाहता हूं मुझे अपड़ पुर्वालो जरा जोर से बताना अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोर से बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था इंडिय अलाइस वाले लालो नीतिस कॉंग्रेस राम जन्वभुमी के मंदिर को लटकाते रहे अटकाते रहे भटकाते रहे मोदी जी ने इसका भुमी पुजन किया और 22 जन्वरी 2024 को भव्य मंदिर में राम लल्ला की प्राण प्रतिष्टा होने वाली है मैं तो बिहार वालों को निवेदन करने आया हूँ 22 जन्वरी को 12 बजे प्राण प्रतिष्टा है देश भर के मंदिरों में आर्थी होने वाला है आप भी सामिल होईए और लाम लल्ला की प्रतिष्टा का स्वागत करिये यही मेरा विनन्ती है मुझे बताईए आने वाले चुनाव में दोजार चौबीस में जो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ चौबीस में सभी सीटे जितनों का संकर्प करिये और प्रचंद आवाच से बोलीे भारत मता की देख भारत मता की देख वंडेख